नमस्ते हमारे साथ है कार्क्रम प्रोफसर अवे दूबे के साथ बातचीत में आपका स्वागत है हमेशा की तरह मैं बार-बार हर बार शायद एक ही चीज को रिपीट करता हूं कि राजनेते घटना क्रम और तेज होता जा रहा है और उसका कारण जो मुझे लगता है कि दो हजार चौबिस का एलेक्शन भी है अभी हाल की बहुत सी घटनाय हुई पिछले हफते मैं उस पर प्रोफसर साब से समझने की कोशिश करूंगा क्या है लोगसभा राजसभा के कुल मिलाके 27 सांसद मतलब 25 तारे को चार फिर 26 तारे को निस फिर 27 को एक फिर 28 को तीन 27 निर कातार मांग होती रहे कि महंगाई GST अगनी पत्वे बाची तो सरकार का शुरू में कहना यह था कि अभी निर्मला जी जो वाइन्स मिनिस्टर है वह स्वस्थ हैं वह जब ठीक हो जाएंगी तभी हम इस पर बात कर सकते हैं लेकिन कल निर्मला जी दिखाई दियों और इश जी साहब उनकी एक मित्र की महिला मित्र के घर से फहले एक घर से बीस करोड मिला पिर दूसरे घर से करोड मिला फिर कोई नौ किलो सोना मिला, नो किलो सोने में, मैं आपने घर की बाद रटा दो, मेरी पत्नी को नो किलो सोने में ज्यादा इंट्रस था कि इसका दाम कितना होगा, घर, यह सब होता रहा और, इस बीच, मैं पहली चीज़ी समझू कि दूबे कि यह हर अब स्टेट में आप देख रहे हैं एक दो मंत्री खाना कि उनको निकाल दिया गया है उनको कविनेट मंत्री मंदल से लेकिन महराष्ट में वैस बंगॉल में दिल्ली में कुछ मंत्री जी लोग अब हवालात में जेल में यह प भष्टाचार के आरोख में गिरफतार किये गए हैं या जेल में हैं या परवरतन देशाले के सामने उन्हें पेशी होनी पड़ती है उसकी दो कैटेगरी एक कैटेगरी वो है जिसके नुमाइंदे पार्च ररजी और उनकी जो उनके साथ काम करने वाली अर्पिता मुखर जी है एक तो कैटेगरी ये है और दूसरी कैटेगरी वो है जिसमें आप सत्यंद्र जैन को रख सकते हैं और जिसमें आप राहुल गांदी और स्वणिया गांदी को रख सकते हैं उनको भी लगातार गवन के एक तथाकतित मामले में हैं जिसमें कांग्रेसियों कहना है कि क इसी एक नए पैसे का इवन हुआ ही नहीं है और उसमें लगातार उने परवरतन देशालय के सामने पेश होना पड़ता है तो तो ये दो श्रेणिया हैं एक श्रेणी तो ऐसी है पार्च रजी वाली जिसमें पहली बारी जब उनके उपर और वरतने दिशाले ने छापा मारा था और अर्पता मगर्जी घर खन पकड़ा गया था उसी वक्त आनन फानन में मंता बनर्जी को चाहिए था कि उन्हें मंतर प की दूसरी बड़ी किष्ट नवरामद हो गई और जब तक सारे और उनके भेद नहीं खुल गए जब तक यह पता नहीं चल गया कि कितना ज्यादा फ्लैट है इनके नाम देखिए जब इस तरह की कोई घटना हो और उसके उपर उसको सजा देने के मामले में उसके नेता को थोड़ा संकोच हो तो ये चीजें बहुत सारी बहुत सारे अंदाजे लगाने के लिए आपको मजबूर कर देए मैं मुझे कहने में कोई संकोच नहीं है और मेरे खाल से जो मैं जो प्रश्चा करना जा रहा हूं उसमें आप भी साजीदार होगे मुझा वनर जी एक बहु पार्टी यासी एक प्रचंड संसादन संपन चुनाव लड़ने की मशीन को भी परस्त कैसे किया जाता है ये काम वो जानती है और ये एक असाधारन योगता है लेकिन पिछले दूनों ममता बनर जी ने अपनी इन असाधारन योगताओं को थोड़ा सा उनके महत्त को कम किय है जी जिस तरीके से जिस तरीके से उनके अब शेक बनर जी की उपर इल्जाम लग रहे हैं और वो उस उन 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 इल्जामों से वो बच रहे हैं और जिस तरीके से पार्च बनर जी किया इतना पचास करोड़ से उपर रुकम मिली है कैश और संपत्ती पता चली है और एक दूसरा धंग भी देखने का है मेरा थख़ड़ा मैं अपने नजरिये से कह रहा हूं लेकि बीजेपी में जाए एक तरफ टेनी जी जैसे लोग है इसमिती रानी जी है टेनी जी की उपर बहुत खराब खराब रिमार्क हाई कोट ने पास किया है भी परसों फिर कहा है कि तो एक तरफ ये भी देखना होगा कि जो अपने आदमी को चाहे हो हत्या करे चाहे और आदमी रॉंदे कुछ करे उसका लड़का रॉंदे उसको बचाने का काम करते है ममता बने जी की उपर भी प्रशर तो रहता यह भाई वो भी पावर पॉलिक्स में है जो आपकी बात स या तो इतना जाता पैसा है कि हर फ्लैट में है जहां जाएए बहुत ही और भी पैसा मिलेगा क्योंकि जो आज आज का टाइमस ऑफ इंडिया आप देखिए टाइमस ऑफ इंडिया की संपादगी में बहुत बिल्चस्ट टिपनी की गई है कि यह काला धन छिपाने का बहु कैसे इसको छिपाएं मुझे एक हमारे चार्टेट अकॉंटेंट मित्र हैं जो बहुत वरिष्ट हैं तो एक वार मैंने उसे मजाक में कहा कि इतना ज़्यादा राजीतिक वर्श्टाचार होता है अगर मेरे ड्राइंग रूम के फर्श पर सौ करोड़ रुपया नगत रख कर पाने जो काले धन को गलाने की तमाम युक्तियां विदियां होती हैं वह भी फ्लॉप हो जाएं तब फिर ऐसे ही होता है कि आप और सीज़े तरीके से ऐसी जगों पर पैसा रखते हैं जहां पर आपके पसने के बहुत ज्यादा चांसे रहते हैं तो मुझे लगता है कि अब अब यह अबूद पूर राजीतिक भष्टाचार का मामला है और यह असंभाव है मेरे मेरा तारकिक मस्तिश की मानने के लिए तैयार नहीं है कि इस सारा का सारा पैसा के एवल एक ही व्यक्ति लना को है इसका नाम पार्चरड़ जी है और अबताम अगर्जी की कोई आ यही तिक भष्टाचार के जरी यह शिक्षक भरती की घोटाले में निकला जो पैसा निकला है यह पैसा कहां कहां जाता होगा इस बात को अभी मैं अपने मुझे नहीं कह सकते लेकिन आप भी जानते हैं मैं क्या कहना चाहता हूं और मैं भी जानता हूं कि मैं क्या कहना चा कि दीमक लगी हुई है और उसमें कितना वुष्टा चाहर है शिक्षक भरती घुडाले में हर्याना में एक मुक्यमंत्री शायद जेल काट रहा है पूर्वक्यमंत्री एक पश्चन मंगाल में आप उधारान देती रहे हैं और भी जगह जगह शिक्षा के शिक्षा में जो शिक्षकों की शिक्षकों के पद हैं वो पद राजनीत के बाजार में दिख रहे हैं और सरकार की तरफ से उनको बेच बेच कर ताला धन कमाया जा र एक मध्धिवर्गी व्यक्ति होता है किसी किसान का बेटा होता है किसी दुकांदार का बेटा होता है जो दुकान बनी बैठना चाहता है टीचर बन जाना चाहता है यह तीचर कहीं बेटा होता है यो टीचर बन जाना चाहता है देखिए उसकी महत्वा कंच्छा एंबीएस ड कारकुन चुने हुए कारकुन अफसरों की अफसरों की साथ गांट के साथ में तगड़ी रिश्वत बशूलते हैं और रिश्वत इतनी होती है कि वो सैकड़ों से हजारों करोड उपए तक में वो रिश्वत जा सकती है यह असंबा हो है कि यह रिश्वत ऊपर से नीचे तक न पढ़ती हो यह संबह हो है कि रिश्वत चुनावी मुहिं में इस्तेमाल न होती हो यह पार्टी के आला कमान को भी ऐसी रिश्वत का पता न हो टीमसी का यह टीमसी के अंदर यह कांड हुआ है टीमसी वाले पकड़ गए है उनकी पॉल पुल गई है लेकिंद दूसरी पार मैं इसी में एक चीज ज़रा क्योंकि मैं इसलिए कह रहा हूं जो लोगसभा पर मैं एक मिनट बाद आओंगा लेकिन उसके पहले ज़रा एक बैग्राउंड जो मेरी समझ में आ रहा है यह सब दो हजार चॉबिस की तैयारी है चाहिए वह आप वेस्बंगॉल में वह कहिए क्योंकि वेस्बंगॉल में 18 सीट बीजेपी के आई कि बीजेपी को अगर उतनी सीट रिटेन करना है 303 का बहुमत कम से कम लाना है और मुझे बार बार एक चीज यह लगती है कि बीजेपी अगर 273 की मार्क्स पे नहीं पहुंचेगी तो बीजेपी की जो अपना जो भी उ क्यांबे 91 ही है और अगले दो साल तक कहीं से कोई वह नहीं होना है 2023 में दस सीटों का चनौव है और वो सारी बीजेपी की सीटे खाली हो रहे हैं वेस्बंगॉल की छोड़के बाकि चार बीजेपी की खाली हो रहे हैं तो मेरे खिसाब से कोई चेंज नहीं होगा और फिर 2024 में 64 सीटों का चनौव है जहां पर मुझे लगता है कि जैसे MP में चार बीजेपी के सांसत हटेंगे अगर महराश में तीन बीजेपी के सांसत उत्तर प्रदेश में नौ बीजेपी दस खाली होंगे नौ बीजेपी सांसत राज सबागी बात करूं तो बीजेपी का और कम हो होने वाले हैं तो बीजेपी के लिए करो या मरो का है कि अगर दो हजार चौबिस में वह बहुत कमफुर्टिबल मुझे मेजार्टी से नहीं आएंगे तो उनका जो भी प्लैन है उस पे कही दिक्कत होने जा रही है नहीं नहीं आपने इविश्टेशन किया है बिल्कुर कोड़ी सी चल्दवाजी है इसमस्ता हूं अगले साल इसी महीने के तक चुह है चुनाओ की बयार चलना शुरू हो और तब वास्ताओं में चुनाओ के लिए तरह तरह की पेश्बंदिया की जाएंगी अभी तो पश्चिमंगाल में श्थिती यह है कि भाजपा अपने खो पराजय के बाद हुआ यह था कि भारतिया पार्टी की लोग लगा कर टिमसी में जाने लगे थे और इस्तिती यह थी कि लोग लौड स्पीकर रिक्षे पे लगा कर छमा मांगते हुए घूम रहे थे और ऐसा लगा था कि भारती अंता पार्टी में सिर्फ संग से आई हुए कुछ लोगों और बिलीब भोश बगारा इस तरह कि लोगों को चोड़के कोई नहीं होगा बाब और शत्रकुंसना से भी दिली में हम लोगों की मुलाकात हुई उनके साथ हम लोगों ने एक प्रेस कॉंसरेंस भी इस तरीके से उनका चुनाव चुनाव महम वहां चलाई गई उसके बारे उन्होंने बहुत ही विस्तार से बताया तो मैं यह समझता हूँ कि इस मौके का ल वह उनका बंगाल की बंगाल में कोई आप कोई लोग परीता बची नहीं है वो बहुत पराना जमाना था जब मढई चक्रवर्ती को बंगाल में बहुत ही लोग प्री एक ऐसे सफ़ल स्टार के मूप में देखा या ता था जिससे बंगाली ओने के बावजूद हिंदी फिल एक्टर, हीरो के रूप में, फिल्म स्टार के रूप में ऐसी इस्थिती नहीं थी, विश्चीत बगरा हुआ करते थे, लेकिन उनका कोई बहुत ज़्यादा बड़ा कद नहीं था, तो मिठुन चक्रवर्ती इसलिए बहुत लोगप्री हो गए थे, और जाहर है को योवा प् जी की राजीटिक शक्ती अभी भी बंगाल में अच्छन है, ऐसी बनी ही रहेगी इसकी कोई गारेंटी नहीं है, लेकिन आप इस घटना के बावजूद ये कहना बिलकुल ना समझी होगी, कि मंता मुनर जी की राजीटिक ताकत प्रभाव और उनकी पकड़ है बंगाल की वह कम हुई है, आप देखिए घटना करण किस तरीके से बढ़ता है, अगर भारती जंता पार्डी बंगाल की राजीटिक में कोई वापसी कर सकती है, तो इस घटना की मदद से कर सकती है, लेकिन कैसे वापसी करेंगी, वापसी तभी कर सकती है, जिरी घोश की दम पर नही कर सकते हैं, भारती जंता पार्डी को नेत्रत चाहिए, जो बंगाल में उसके पास नहीं है, नहीं लेकिन जो अभी जो दिकत मैं जो जिस रफ्रेशन से कह रहा हूं, यह चार-पांच बड़ी स्टेट हैं, जहां पे पहले कॉंग्रेस मुक्त भारत नहीं, अब जो बीजे करेंगे, क्योंकि इंडिरिकली तो वो कहीं न कहीं उनको सपोर्ट करी रही, मैं अब दूसरे एक मिश्या पर भी आ जाओ, यह जो रोगसभा चल रही है, नवा दिन आस था, आज कोई ऐसी उथल पुथल नहीं थी, लेकिन सुबह जब मैंने देखा, कोई बहुत भी भी न मिदारी है, चला कर, यह क्यों से भाग रहे हैं, क्यों नहीं फेस कर रहे हैं, देखिए, जहां तक ममता बनर जी द्वारा, आज अब आर्फ़राश्ट पर आज़ावा में जो उन्हों ने स्टेंड लिया है, उसका सवाल है, मैं आपकी आलोचना से मोटे तोर पर सहवात आप पहले भी इस बात को रख चुके हैं, इसी मंच की उपर, तब भी आपने ये बात कही थी, उसके बाद मैं इसकी उपर सोचता रहा, मेरा मानना है आपकी आलोचना मोटे तोर पर सही है, ममता बनर जी धनकर्द के साथ में, राजिपाल के तोर पर ममता बनर जी का जो ब बावजूद भी आप उन्हें, लेपक्ष का जो भी अम्मीदवार हो, उसके लिए उसके खिलाफ उन्हें, उसके पक्षमों इकवेड़ करना चाहिए, और धनकर्द कहीं लहीं, ठनकर्द के जो इनाम मिला है, वह ममता बनर जी को परिशान करना ही इनाम मिला है, कुछ-कुछ संयोग से उनके पक्षमे किसान अंदोलन में सरकार की जो किर्गरी हुई थी जाट किसानों के सामने तो वो थोड़ा उनके पक्षमे और चला गया है धनकर दे पक्षमे लेकिन मैं समझता हूं कि असली बात जो है वो यही है कि वो और ममता बनर जी को जिस तरह और तंग किया जो धनकर ने जो राजिपाल गीरी की है आप बताईए इस तरह का राजिपाल आम तौर पर केंदर के एजेंट के तौर पर काम करते हैं लेकिन धनकर ने उसकी सारी सीमा ही लंग दी मैं मैं प्रोश आप एक चीज़ और समझना चाहूंगा यह जो इस्मृति रानी जी ओवर चार्ज हो कि जो उन्होंने जिस तरह का एक मतलब मुझे ऐसा लगता है कि अगर वो कुछ नहीं बोली होती है वो कॉंग्रेस अपना प्रेस कांफरेंश करके निकल जाती कौन होता है बहुत सी कांफरेंश होती है और मैं अग YouTube की वजह से बता रहा हूं जैशह के उपर जब आरोप लगा था और कए आरोप लगेते और इनीशीली उनका कर रहा है कि कल भी जो हुआ पार्लेमेंट में वो थोड़ा स्मृति इरानी और भाजपाद दोनों के लिए बहुत अच्छा नहीं है देखिए आपको तो ध्यानी होगा कि स्मृति इरानी की बेटी और उसका जो तताकतित बार है उस पे कांग्रेस के नेताओं ने जैराम रम अपने आपको उनकी आदत है घाइल शेरनी की तौर पर फेश करना आपको याद होगा जब रोहत वेवुला प्रक्रण हुआ था मानव संसादन मंत्री थी हैं तब भी उन्होंने संसद में इसी प्रकार का एक अतियाक्रामक रवाईया अपनाया था तब भी उन्होंने मैं भी एक माहूं बगरा कहके उन्होंने बहुत ज्यादा अपनी चाती ठोकी थी उन्होंने तो यह उनका यह उनकी शैली है और उस शैली के कारण वह भारती अंता पार्टी के अंदर काफी ब्राउनी पॉइंट्स हासिल करती हैं काफी लोग प्रिये भी हैं मेरा मानना है कि प्रफान मांकी नरेंद बोदी भी शैली के कारण उनको विशेश प्रोफसान देते होंगे और उसके बाद रोहिद गोईमला प्रेफरंड में और समानों संसादान मंत्री की तौर्ट उनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा उन्हें मंत्राले से हटा दिया गया और उसके उनकी ये विशेश किसंती आकरामक शैली उनके लिए लाबकारी रही है और इस वक्त तो थोड़ी सी वो आहत्वी हैं अपनी बेटी उनकी बेटी इस तरह से कांग्रेस ने विवाद गरस्त की और उसके बाद ट्विटर पे एक बहुत एक महिम चली उस महिम में इनके को पेश किया गया और फिर वो ये वो महिम ये बताती थी कि कांग्रेस की तरफ से जो इल्जाम लगाया गया इनकी उपर ये इल्जाम सही है और ये जिस तरीके से अभी ये उसका बचाव कर रही है ये विसमृती का एक प्रकरण है जिसमें लगता है अपने ही दिये गए वक्तव्यों को ये भूल चुकी है तो इस तरीके से पूरी तो इस लिए वो काफी आहात और परेशान है क्योंकि जैसा अगर वो आरोब जो रमेश जो उनकी उपर लगाया है अगर उस आरे आरोब में को सच्चाई पाई गई क्योंकि उसके अंदर गलत नाम से जूटे न इनको नहीं बचा पाएंगे कितना भी कितना कितना भी इनको एक नायका की तौर पर देखते हों इसने सौनिया गांदी के बेटे को कांग्रेस के अध्यक्ष को चुनावा में हराया है ये मंत्रिपा इनका नहीं बच पाएगा इसलिए ये कुछ परिशान भी है और उसके चलते उन्होंने एक अत्रिक तावेश में आकर लोग सभा में इस पूरे प्रक्रण में भाग लिए प्रोज़ा मैं एचीज और कौन कि कल का जो प्रक्रण हुआ उसमें मैं दो वज़े से मुझे ऐसा लगता है एक तो भाजपा के पीछे कि जो भी श्रीट नेतरुत है उस थी प्रेसाइडर esp Robinson work जाना का हुआ मुझे कुछ काहना एं तो फिर इस्पीकर आपको अलाउ करता है फिर आप बोलते हैं इस पीकर ने कुच भोला भी नहीं ने आपको ने नमबर बी ओम बेर नगें खी एक बार भी प्रयास भी नहीं किया कि इनको कहें कि भाई आप मुझसे बात करें आप उनसे क्यों करें तो यह कहीं न कहीं मिली जो लिक तो था मतलब यह पीछे से सब्सक्राइब है इसको तो कोई भी उस दर्श्च को देखता हो इसी नतिये पर पहुंचता सी नतिये पर सब्सक्राइब को एक मुख्र संघर्शकारी कांग्रे से टक कर लेने वाले सौनिया गांधी के मुकाबले खड़े हुए खड़ी हस्ती के रूप में पेश किया जाता रहे गाए और इस घटना के बात खास्तोर से जब सोनिया गांधी के साथ उनकी बहस होई और अप्री कि सौनिया गांधी बड़ी परेशान लगी और जिस तरीके से उन्हों ने एक पत्रकार से उन्हों ने कहा सौनिया गांधी निमुड़के एस और अधीर रंजन चौदरी जो अकसर कॉंग्रेश को अपनी धीरी जुमान के कांड सांसब में डालते रहते हैं और इस वार जो न समय अर्से से जो सांसद है जो बंगाल में इतने दिनों से राजनीती कर रहा है इतने बड़े बड़े पदों की उबर जो व्यक्ति रहा है विपक्ष का नेता भी पिछले बार भी वो थे अधीर रंजन चौदरी तब भी उन्होंने एक बार इस तरह ही कोई बात कही तब बात कही है इसके पीछे जरूर के दिमाग में शारारात की भावना होगी जब प्रतिक्रिया होई और पकले गए तो अब इस तरह की बात कर रहे हैं यह जो लोग कॉंग्रेस का कोई बला नहीं कर सकते ने और एक और प्रत्वा पाटिल जी भी तो एक राजपती रही है तो पैसे लेताओं का विकर कांग्रेस को कोजना चाहिए और इनको मुझे अभी भी लगता है कि इनको उसी समय देखिए एक और चीज़े जब यह कह रहा है थे कि मुझे उसी समय पता लग जया कि मैंने गलत कहा तो ट्वीट कर देते हैं आज कल तो हर चीज़ें ट्वीट पे हैं मैं एक आखरी सवाल करके खतम करूँगा लेकिन मेरी अपनी रीडिंग यह है कि जो भी कल समिती रानी जी ने किया है लार्जर वो ठीक है लेकिन चुकि उन्होंने सोनिया गांदी की साथ जो किया है उससे मुझे मेरे हिसाब से कॉंग्रेस का फाइदा हुआ है किस लि लोगों को लगा है कि एक सीमा होती है, उस सीमा को लांगे कल इसमिती रानी लांग नहीं है क्योंकि यह बहुत common चीज़ है और हम और आप भी करते हैं अकर कोई बहुत इस रही बाते हैं, आप उससे बात नहीं करतें, आप बहुत से लोग होते हैं, इनको loc Life शमित्र करूंगा कि उनमें जोश आ जाए इस वक्त देश में हालत यह है कि जो छेत्री शक्तियां है उनकी विपक्ष के नेता के तौर पर विपक्ष के नुमाइंदे के तौर पर वफादारी काफी संदिक लग रही है यह राष्टपदी के चुनाओं में दिख गया है और उप तो अब सवाल यहाए कि भारती अंता पार्टी के विपक्ष का निर्माड कौन करेगा तो कांग्रेसी बच जाती है मोटी तोर पर राश्टी स्थर पर भारती अंता पार्डी के खिलाफ एक तरह से समझवव ताहीन रवया दिखा सकती है और रहुल गांदी की जो बाते है वो अक्सर सम्झाता है इन रवायत दिखाती है लेकिन मुझे इस में एक शक लगता है वो शक ये है कि मुझे लगता है कि किसी ने किसी तरीके से नरेंद्र मोदी के पास और भार्ती अंता पार्टी के पास कॉंग्रेस को भी सांसत में डालने और उनको कौने में धकेलने की वो युक्तियां हैं जो युक्तियां वो अन विपक्षी नेताओं के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं और जब वो उन युक्तियों का जम के इस्तेमाल करते हैं उस वक्त कॉंग्रेस विपक्ष की एक जुझारू भी पक्षकी भूमका निभाने से थोड़ी सी बाज आती हुई दिखाई पड़ती है इस वक्त इस्थी यह है कि कौंग्रेस ने विलकुल उनकी साथ गिराना वह भजबाना कांगरेस की साथ गिराना विलकुल तै कर लिया है वह बारवार एडी के सामने होने बुला के परिश खाया और खुब चिल्ला चिल्ला के स्वार को कहा दो नहोंने नाम लेकर कहा था सौनिया गांडी ने मोटा माल खाया मैं उसी वक्त तुम् hanagra थी कि आगर आप राश्टी पार्टी के प्रवकता है सरकारी प्रवकता है आपको य्किन होगा कि आप तक अत्रूब भू मैं आपसीघेरा चाहता हूं लेकिन ऐसा नहीं किया कॉंग्रेस ने कुछ भी तो वह प्रबरतन नेशाला के जरिए इंकम टेक्स के जरिए और इसी तरह की अपनी जो सीवी आई के जरिए वह कॉंग्रेस की साह गिराने की नीती पर चल रहे हैं यह सारा पूरा का पूरा प्रकंड हो रहा है इसलिए हो रह बात करने के लिए अगले हफते तक देखे चीजें तब तक हो जाएंगे क्योंकि लोग सब्सक्राइब करें कि अगले हफते कुछ चले कुछ दिन कुछ तो बहस हो बहुत नमस्क्राइब